हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो आज हम बनाने जा रहे हैं छोले। आप इसे भटूरे के साथ खाइए, पूरी, पराठे, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, जीरा राइस के साथ खाइए। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही सिंपल तरीके से हम कुकर में ही इसे बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक से दो मीडियम साइज़ का प्याज, एक टमाटर, आठ से दस कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक के टुकड़े को अच्छे से काट ले, बिल्कुल रफली चॉप करना और इसे हम लोग ब्लेंडिंग जार में डाल के अच्छे से पीस लेंगे। इसका एक पेस्ट हमें तैयार करना है। तो कुकर में दो से तीन चम्मच सरसों तेल, आधा चम्मच जीरा, दो हरी मिर्च डालें। उसके साथ ही ये चटक जाए तो एक तेज़पत्ता और थोड़ा सा हींग डालें। हींग से टेस्ट और पाचन दोनों अच्छा होता है। कुछ खड़े गर्म मसाले डालेंगे जैसे कि इलायची हो, लौंग हो, और जो हम पेस्ट तैयार किए हैं वो डाल देंगे और उसके साथ ही एक चम्मच पानी डाल दें और इसे अच्छे से हम दो मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाता है। तो ये देखिए इसका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है। तो उसके साथ ही हम कुछ यहाँ बेसिक से मसाले डाल देंगे। तो मैंने डाला है धनिया, हल्दी, जीरा पाउडर और तीखे के अनुसार लाल मिर्च डालें। अगर तीखा नहीं खाते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे दो मिनट तक बढ़िया तरीके से हम फ्राई करेंगे। मसाले अच्छे से भुनने चाहिए तभी इसमें टेस्ट अच्छा आएगा। तो इससे अच्छे से हम भुनेंगे। उसके साथ ही इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और अच्छे से फिर से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। मसालों की खुशबू अच्छे से आनी चाहिए, मसालों से तेल को अलग होना चाहिए। आप देखिए अच्छे से देखेंगे तो इसमें हल्का हल्का सा आपको लगेगा कि तेल सेपरेट हो चुका है मसालों से। तो जब इस लेवल पे आए तो इसमें हम छोले डाल देंगे। तो यहाँ मैं 100 ग्राम के करीब छोले ले रही हूँ। इसे अच्छे से मैंने ओवरनाइट के लिए फूलने के लिए डाल दिया था। आप तीन से चार घंटे पहले भी डालेंगे तो ये हो जाएगा। तो अब छोले के साथ इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे, अच्छे से इसे चला लें। उसके साथ ही यहाँ पे मैं गर्म मसाला डाल रही हूँ, अच्छे से इसे मिक्स कर लें और इतना पानी डालें जितना कि छोले आसानी से डूब जाने चाहिए। छोले हमारे पके हुए नहीं हैं तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालें ताकि छोले हमारे अच्छे से पक सके। तो इसे बंद करके हम यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे पाँच सीटी लगाएँगे क्योंकि छोले हमारे पके हुए नहीं हैं तो इसे अच्छे से सीजना भी चाहिए। तो ये देखिए छोले हमारे कितने अच्छे बन के तैयार हुए हैं, बहुत ही आधा घंटा में ये बन के तैयार हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।